कि छोले बनाने के लिए मैंने ये एक किलो छोले राज से भिगो दिया था और ये रिखिए ये अच्छी तरह से फूल गए हैं इसे अब हम उबाल लेंगे इसे मैंने कूकर में डाल दिया है और ये मैंने एक चमच अच्छवाइन डाल दी है चार से पांच नग लॉंग डाल दी है चार से पांच नग इलाईशी डाल दी है और आधा इंच दाल चीनी डाल दी है और ये दो से तीन मैंने तेज पत्ता डाल दिया है और ये सास से आंट नग मैंने लहसुन डाल दिया है एक लिटर पानी में मैंने दो चमच चाय पत्ती डालकर उसे उबाल लिया था इस पानी को भी हम कूकर में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे हमें 6-7 सीटी आने तक उबाल लेंगे ये देखिए 6-7 सीटी आ गई है अब इसे हम चेक कर लेते हैं ये देखिए हमारे चने अच्छी तरह से उबल गए हैं इसे मैं आपको प्रेश करके दिखाते हूँ ये देखिए चने अच्छी तरह से मैश हो जा रहे हैं अब हम इसका तड़का लगाएंगे पैन में मैंने चार चमच ओईल लिया है तीन चमच अदरक लसन और हरी मिर्च का पेस्ट तयार किया है वो डाल देंगे और ये एक मैंने खड़ी मिर्च डाल दी है अब इसे अच्छी तरह से भुन लेंगे और यह मैंने तीन बड़ी साइज की प्यास को पीस लिया था उसे भी इसमें मिला देंगे और इसे गोल्डन होने तक भुन लेंगे यह देखे हमारी प्यास अच्छी तरह से भुन गई है अब यह हम सूख्य मसाले डालेंगे यह मैंने दो चमज धन्या पाउडर डाल दी है दो चमज लाल मिर्च पाउडर डाला है एक चमज जीरा पाउडर डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से भुन लेंगे यह देखे मसाले अच्छी तरह से भुन गया है और यह मैंने 6-7 टमाटर को पीस लिया है उसे भी इसमें मिलाकर इसे अच्छी तरह से भून लेंगे सारे मसाले अच्छी तरह से भून गए हैं अब इसमें मैं छोले को डाल दूँगी ये उबले हुए छोले हम इसके अंदर डाल देंगे ये रिखिए हमारा कलरफुल छोले बनकर तयार हो गया है इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, दो चमच मैंने आमचूर पाउडर डाल दिया है, एक चमच चीनी डाल दी है, और दो चमच नमक डाल दिया है, अब इसे हम अच्छी तरह से मिला के, पांच से साथ मिनिट पकने के लिए रख देंगे, हाई फ्लेम पर, ये देखे, इस त अब इसे हम कवर कर देंगे, 5-7 मिनिट हो गए हैं, यह हमारा स्पाइसी और यम्मी छोले बनकर तयार हो गया है, आप देख सते हैं यह देखने में कितना यम्मी लग रहा है, और इसे अब मैं सर्विंग बाल में निकाल देती हूं, और इसके उपर हरी धन्या के पत्ते डाल कर दोंगी, यह देखिए इस तरह से डाल कर मैंने इसे गानिश कर दिया है, और इसे मैंने निम्बू के साथ सर्व किया है, तो फ्रेंस एक बार इस तरह से छोले बनाईए, खाईए और अपने अनुबो मेरे साथ शेयर करिए, और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब क करना ना भूले, थेंक यू